लेकिन बिहार के हर एक दिब्यांग को अगर एक एक रुपिया भी देना पड़े तो अपने खाते से नहीं देपाएं गरीब असहाई लोगों की मदद करते आपने बहुत लोगों को देखा होगा सभी अपनी शमता के हिसाब से जुरत मंदों को मदद करते हैं मगर हमारे समाज में कुछ ऐसे लोग भी है जो केवल खुद मदद ही नहीं करते बलकि मौके पर मौजुद लोगों को मदद के लिए जागरुक कर असहाय को रहाद दिलाते हैं बिहार के चर्चित यूटूबर मनिश कश्यप इन दिनों कई रोल में नजर आ रहे हैं कभी पत्रकार तो कभी नेता तो कभी मसीहा के रूप में दिख रहे हैं मुजफरपुड के सरया में एक कारिकरम के दौरान मनिश कश्यप ने एक दिव्यांग को आर्थिक मदद ही नहीं बलकि इस कारिकरम में मौजुद लोगों से अपील कर इस दिव्यांग को सभी लोगों के माध्यम से आर्थिक मदद पहुँचाया इस दोरान मनिश कस्यप ने कहा कि बिहार में जितने भी दिव्यांग है, उसे अगर मनिश कस्यप एक रुपए भी देगा तो भी मदद नहीं कर पाएगा। मगर हर बिहारी मदद के लिए आगे आएगा तो सभी दिव्यांग की समस्याएं खत्म हो जाएगी साथ ही उन्होंने आम लोगों से अपील किया कि आप धर्ती पर जहां भी रहें उसके 100 मीटर के दाइड़े में कोई भी मापरेशान हो तो उसकी समस्या का समधान करने का प्रयास करें इस तरह अगर बिहार का एक बेटा समस्या के समधान को लेकर आगे आएगा तो कोई भी मापरेशान नहीं रहेगी दिव्यांग की मदद कर मनिश कस्यप ने समाज में एक संदेश देने का काम किया है कि अगर सहायता करने की चाहत हो तो on the spot सहायता किया जा सकता है मदद पाने के बाद दिव्यांग ने क्या कहा आए देखते हैं ये रिपोर्ट किस बात की मदद मांग रहे थे इलाज के लिए हमारा इस पाइनल में हो गया है ठीक है वह इलाज के लिए इलाज हुआ था लेकिन बढ़िया तरह से नहीं हुआ दुबारा परियास किये हैं कि अगर आप लोग एक एक रुप्या मदद कर दीजिएगा तो दुबारा इलाज होगा अगर ठीक हो जाएंगे तो फिर आप लोगों का आजीवन सेवा करेंगे तो यह यह आपको निताब के बीच जाना चाहीए निताब से बड़े लोह आपको का लगता है कि हम यह आप से बोला है प्रश्ट करवा दिया है पैसा पैसा था पहले तो आपके चैनल को धन्यवाद देता हूं यह पैसा हम लोग इनको आर्थिक मदद किया गया युवाओं के तरफ से मनिस कस्या भाई ने कहा कि मैं अपने जेब से पैसा तो दूंगाने मेरे पास पैसा है नहीं लेकिन उन्हों ने युवाओं को मतावयों बहनों को जागरित किया और सभी ने एक दस पांच पांसो नोटों की बरसात हो गई और यह बेचारे गरीब जो है यह मतलब इलाज के लिए तरस रहा है बिकलांग है इनको हम लोग सहयता दिये हैं सभी लोग मिलते इस मंच के माध्यम से लोग अपने 100 मीटर के डिस्टेंस में आप किसी को एक हजार उक्ता मदद करने की छमता रखिये स्वता बिहार बदलेगा स्वता मान सिक्ता बदलेगा किसी बिधायक और MP के नजदिक जाने किया सकता नहीं है अपने बिधायक और MP दोग बदल जाए लेकिन बिहार के हर एक ब्यांग भाई है तो उसके सारे समस्याओं का समधान हो जाएगा साथी साथ एक महत्पून बात मैं आप लोगों से बता देना चाहता हूँ कि अगर आप धर्ती पे इंसान के रुप में पैदा हुए हैं तो प्रियास करें कि आपके 100 मिटर की दायरे में 100 मिटर के डाया मिटर में या डाया मिटर समझते है न दायरा 100 मिटर के दायरे में अगर कोई भी मा परिसान हो तो उसके समस्या का समधान करने का प्रियास करें और अगर एक एक बेटा बिहार का जो है एक एक मा के कष्ट को दूर करने का प्रियास करेंगा तो बिहार में कोई भी माजो है, वो समस्या से ग्रसित नहीं रही है.